हेलो दोस्तों, आइए चलते हैं बिहार सुबह की ताजा खबरों की ओर, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, जिससे कि आपको बिहार सुबह की ताजा खबर रोजाना मिलती रहे। पहली और बड़ी खबर, लखीसराय में नक्सलियों के खिलाफ चला सर्च अभियान। लखीसराय में नक्सलियों की बड़ी साजिश को पुलिस ने नाकाम किया है। कोबरा और एसटीएफ की टीम ने कजरा के जंगल में छापेमारी की। बरमसिया गांव में गुप्त सूचना के आधार पर सर्च ऑपरेशन किया गया। इस दौरान दो आईडी बम, नक्सलियों की वर्दी, साहित्य, नियुक्ति फॉर्म और राइफल का बट बरामद किया गया है। कोबरा 207 बटालियन के बम निरोधक दस्ते ने दोनों आईडी बम को डिफ्यूज कर दिया है। एसपी अभियान मोतीलाल ने कहा कि पुलिस को जानकारी मिली थी कि अरविंद यादव और सुरेश कोड़ा का दस्ता बरमसिया के जंगलों में आया है, किसी बड़ी घटना को अंजाम देने में जुटा है। अगली खबर, पटना पहुंचे भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने यूपीए सरकार पर हमला किया और कहा कि अटल बिहारी की सरकार के बाद 10 साल तक यूपीए ने प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना को रोकने का काम किया। योजना को फिर तेजी देने का कार्य पीएम मोदी ने किया। नड्डा ने कहा कि इसीलिए we are champion of development. Nadda ने पूछा कि क्या कांग्रेस ने कभी कोऑपरेटिव फार्मिंग की बात की, कभी कलेक्टिव फार्मिंग की बात की? जेपी नड्डा ने कहा कि किसान, गांव, गरीब की अंतरात्मा को पहचानने के विषय में कांग्रेस की सोच कहीं न कहीं पीछे है और उन्होंने कहा कि पहले की सरकार ग्राम स्वराज की कल्पना को साकार करने में असफल रही। अगली खबर, जनता दल यूनाइटेड के राष्ट्रीय अध्यक्ष राजीव रंजन सिंह उर्फ ललन सिंह ने मीडिया से बातचीत में बड़ा बयान दिया। बिहार विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी के द्वारा 200 सीटों पर लड़ने से जुड़े सवाल पर ललन सिंह ने कहा कि जदयू 243 सीटों पर हाथ आजमाने का प्लान कर रहा। बीजेपी की तैयारी से शुरू करने से जुड़े सवाल के जवाब में ललन सिंह ने कहा कि यह कोई बड़ी बात नहीं है, सभी पार्टी तैयारी करती है। इस दौरान ललन सिंह ने आरसीपी सिंह पर प्रतिक्रिया दी। बिहार का मुख्यमंत्री आरसीपी सिंह जैसा हो नारे पर जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ने कहा कि बिहार में सीएम पद की कोई वैकेंसी नहीं है। जदयू के एक एक कार्यकर्ता के मन में नीतीश कुमार बसे हैं। ऐसे में सीएम को लेकर राज्य में कोई किंतु परंतु नहीं होना चाहिए। अगली खबर, बिहार नगर निकाय चुनाव की तैयारियों में तेजी आ चुकी है। पूर्णिया नगर निगम में बनाए गए 235 मतदान केंद्र। नगर निकाय चुनाव को लेकर निर्वाचन की कवायद तेज हो गई है। चुनाव को लेकर तैयारियों को अंतिम रूप दिया जा रहा। मतदाता सूची के प्रकाशन के बाद अब चुनाव के लिए मतदान केंद्रों के गठन का काम पूरा कर लिया गया है। नगर निगम के लिए जहां 235 मतदान केंद्र बनाए गए, वहीं नवगठित नगर परिषद सहित नगर पंचायतों के लिए बूथ निर्धारित कर लिए गए हैं। इस संबंध में उप निर्वाचन पदाधिकारी अनिरुद्ध प्रसाद ने बताया कि मतदान केंद्र की स्थापना राज्य निर्वाचन आयोग के गाइडलाइन के अनुसार किया गया है। अगली खबर, बिहार सरकार में ग्रामीण विकास मंत्री श्रवण कुमार भागलपुर दौरे पर पहुंचे और उन्होंने यहां पर स्वच्छता अभियान के दूसरे चरण का आगाज करते हुए कहा कि सभी परिवारों को दो दो डस्टबिन दिए जाएंगे, हर रोज कूड़े का उठाव किया जाएगा। अब डोर टू डोर यानी घर घर से कचरे का उठाव किया जाएगा। लोगों को गीला और सूखा कचरा एकत्रित करने के लिए प्रत्येक परिवार को दो डस्टबिन दिए जाएंगे। प्रत्येक दिन सुबह कचरा लेने वाले कर्मचारी जाएंगे और कचरा को एकत्रित करेंगे। उक्त बातें बिहार सरकार के ग्रामीण विकास मंत्री श्रवण कुमार ने सबौर खानकित्ता में लोहिया स्वच्छता अभियान के दूसरे चरण का आगाज करते हुए कही और कहा कि एकत्रित कचरे को एक जगह बड़े पैमाने पर जमा कर रिसाइकल किया जाएगा, जिससे सड़क निर्माण आदि का निर्माण किया जाएगा। इस प्रकार कचरा का प्रबंधन किया जाएगा। और बिहार वासियों से श्रवण कुमार ने अपील की है कि ज्यादा से ज्यादा पेड़ लगाएं और स्वच्छता पर विशेष ध्यान दें। अगली खबर, अगस्त महीने में 22 दिन ही बिहार में खुले रहेंगे बैंक। आपको बता दें कि अगस्त माह में बैंकिंग कामकाज को लेकर थोड़ी सावधानी बरतनी होगी। बैंकिंग काम समय रहते निपटना होगा, क्योंकि पूरे माह में कुल 9 दिन बैंकों में अवकाश होंगे। इसमें साप्ताहिक रविवार एवं शनिवार के साथ त्योहारी छुट्टियां शामिल है। अगस्त माह बैंक कर्मियों के लिए सहूलियत भरी होगी, लेकिन ग्राहकों के लिए थोड़ा मुश्किल भरा होगा। 9 दिन ग्राहकों को बैंकिंग सेवाएं नहीं मिल पाएगी। और आपको बता दें कि इसमें 4 रविवार और 2 शनिवार का साप्ताहिक अवकाश है। इसके अलावा 3 त्योहारी छुट्टियां हैं, जिसमें मुहर्रम, स्वतंत्रता दिवस और कृष्ण जन्माष्टमी की छुट्टी शामिल है। अगली खबर, बिहार में स्वास्थ्य विभाग के बारह हजार सात सौ इकहत्तर पदों पर जल्द होगी बहाली, मंत्री ने बताई आवेदन की अंतिम तिथि। राज्य में स्वास्थ्य प्रबंधन को सुदृढ़ और हाईटेक बनाने के लिए स्वास्थ्य विभाग निरंतर प्रयासरत है। बेहतर स्वास्थ्य प्रबंधन में कर्मचारियों की कमी न हो, इसको ध्यान में रखते हुए विभाग ने राज्य में कई वर्गों में बारह हजार सात सौ इकहत्तर पदों पर बहाली निकाली है। मंत्री ने कहा कि स्वीकृत पदों में एएनएम के दस हजार सात सौ नौ पदों के लिए बहाली होगी, जबकि एक्सरे टेक्नीशियन के लिए 803, शल्य कक्ष सहायक के लिए एक हजार छियानवे और ईसीजी टेक्नीशियन के लिए एक सौ तिरसठ पदों पर नियुक्ति होगी। और मंगल पांडे ने कहा कि पिछले दिनों स्वास्थ्य विभाग के द्वारा बिहार तकनीकी सेवा आयोग को बहाली संबंधित अधियाचना भेजी गई थी, जिसके बाद आयोग आवेदन करने के लिए विभिन्न समाचार पत्रों में विज्ञापन निकाला है। अगली खबर, बिहार की महिलाएं करेगी सरकार के साथ जुड़कर काम, तीस हजार नियुक्तियां होगी महिलाओं की। आपको बता दें कि बिहार सरकार के साथ जुड़कर काम करने की इच्छा रखने वाली महिलाओं के लिए अच्छी खबर है। बिहार सरकार उन महिलाओं को मौका देगी जो बिहार सरकार और केंद्र की महिलाओं की सुरक्षा, शिक्षा और उनके आर्थिक विकास के लिए चलाई जा रही योजनाओं को पंचायत लेवल तक लेकर जाएंगी। इसके लिए बिहार सरकार बहुत जल्द ही तीस हजार महिला कोऑर्डिनेट की बहाली करने जा रही है। जानकारी के मुताबिक बिहार के समाज कल्याण विभाग ने इसका पूरा प्रस्ताव तैयार कर लिया है। इस प्रस्ताव को जल्द कैबिनेट बैठक में भेजा जाएगा। कैबिनेट की बैठक के बाद जैसे ही मंजूरी मिलेगी तीस हजार की बहाली प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। और इसमें जानकारी के मुताबिक मैट्रिक या इंटर पास महिलाओं की इसमें नियुक्ति की जा सकती है। सभी कोऑर्डिनेटर संविदा के आधार पर नियुक्त की जाएंगी और महिलाओं को मानदेय भी दिया जाएगा। ये नियुक्तियां पंचायत स्तर पर होंगी। महिलाएं उसी तरह काम करेगी जिस तरह टोला सेवक काम करते हैं। सभी नियुक्त महिलाएं पंचायतों में जाकर गांव की महिलाओं को चल रही योजनाओं की जानकारी देंगी और मदद पहुंचाएंगी। उनका काम होगा शिक्षा संवर्धन, आर्थिक उन्नयन सहित न्यायिक प्रक्रिया में ग्रामीणों को सहयोग करना।
अगली खबर, बिहार में स्टार्टअप पॉलिसी को उद्योग मंत्री ने किया लॉन्च, इस पोर्टल पर कर सकते हैं आवेदन। उद्योग मंत्री सैयद शाहनवाज हुसैन ने उद्योग विभाग की बिहार स्टार्टअप पॉलिसी 2022 लॉन्च कर दिया है। इस दौरान स्टार्टअप पोर्टल का लोकार्पण किया। पॉलिसी के तहत चुने गए हर स्टार्टअप को 10 लाख रुपए का सीड फंड मिलेगा। यह फंड 10 साल तक पूरी तरह ब्याज मुक्त होगा। इस तरह की सुविधाएं केवल बिहार निवासी स्टार्टअप निवेशकों को दी जाएगी। स्टार्टअप के लिए आवेदन इसी पोर्टल के जरिए किए जाएंगे। आवेदन के लिए शुक्रवार से पोर्टल को खोल दिया गया है। आपको बता दें कि स्टार्टअप आइडिया के आवेदन के लिए हर तीन माह के बाद एक एक माह का समय दिया जाएगा। आवेदन प्रक्रिया के साठ दिनों के अंदर मंजूर किए गए स्टार्टअप निवेशक को जरूरी सीड राशि प्रावधान के अनुरूप दी जाएगी। अगली खबर, बिहार के स्कूलों में शुक्रवार की छुट्टी पर बोले गिरिराज सिंह, कहा कि ये सरिया कानून लागू करने जैसी बात है। बिहार के सीमांचल इलाके में कुछ स्कूलों में रविवार की जगह शुक्रवार छुट्टी होने का मामला बिहार में राजनीतिक तूल पकड़ रहा। सभी पार्टियों के नेता इसको लेकर अपने पक्ष का बयान दे रहे। इसी बीच भाजपा नेता बेगूसराय से सांसद एवं केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने इस मामले में तीखा बयान दिया। गिरिराज सिंह ने कहा कि स्कूलों में शुक्रवार को छुट्टी ठीक नहीं है। गिरिराज सिंह ने इसे सरिया कानून बताया। नरेंद्र मोदी सरकार में मंत्री और बीजेपी के फायर ब्रांड नेता ने कहा कि रविवार की जगह स्कूलों में शुक्रवार को छुट्टी होना ठीक नहीं है। गिरिराज सिंह ने कहा कि यह सरिया का कानून है। उन्होंने आगे कहा कि हर स्कूल में एक समान रविवार को ही छुट्टी होनी चाहिए। अगली खबर, राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल ने कहा कि कुछ लोग ऐसा माहौल बनाने की कोशिश कर रहे जो देश की प्रगति में रोड़े अटका रहा और कहा कि ऐसे लोगों की केवल निंदा करना काफी नहीं है, बल्कि इनके खिलाफ एक्शन लेने की जरूरत है। अजीत डोभाल ने कहा कि पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया समेत अन्य कट्टरपंथी ताकतों के खिलाफ मिलकर काम करने की जरूरत है। डोभाल ने दिल्ली में अखिल भारतीय सूफी सजदाशील परिषद के अंदर धार्मिक सम्मेलन में ये बातें कही। कार्यक्रम में शामिल मुस्लिम नेताओं ने पीएफआई पर प्रतिबंध लगाने की मांग की और डोभाल ने कहा कि कुछ लोग हैं जो धर्म और विचारधारा के नाम पर दुश्मनी पैदा करते हैं। यह पूरे देश को प्रभावित कर सकती है। यही माहौल देश के बाहर भी फैल रहा और दुनिया में संघर्ष का माहौल बन रहा है। उससे मुकाबले के लिए देश की एकता बनाए रखना जरूरी है ताकि हम सशक्त मुल्क की तरफ आगे बढ़ सके और इसके लिए धर्म गुरुओं को मिलकर काम करना होगा। अगली खबर, भारत की महिला सावित्री जिंदल अब एशिया की सबसे अमीर महिला बन गई है। ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट के मुताबिक सावित्री के पास नवासी हजार करोड़ रुपए की संपत्ति है। दूसरे नंबर पर चीन की फैन होंग भी है। इनके पास भी ग्यारह अरब डॉलर की संपत्ति है। 2021 में एशिया की सबसे अमीर महिला चीन की यांग हुयान थी, जो अब तीसरे नंबर पर आ चुकी है और इनकी संपत्ति सत्तासी हजार करोड़ है। तो दोस्तों, बिहार दिन भर की ताजा और बड़ी खबरों में अभी के लिए इतना ही। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर ले, जिससे कि आपको बिहार दिन भर की ताजा और बड़ी खबर रोजाना मिलती रहे।